ब्लॉक कैसरगंज के अंतर्गत ग्राम पंचायत साला हुआ क्षेत्र में फर्जी कार्य योजना दिखाकर पैसे निकाले गए हैं। तहसील थाना ब्लॉक कैसरगंज के अंतर्गत ग्राम पंचायत साला हुआ प्रधान तथा ग्राम पंचायत सेक्रेटरी नीलम वर्मा के द्वारा फर्जी कार्य योजना दिखाकर दो बार पैसे निकाले गए। इस संबंध में वहीं के ग्रामीणों ने उच्च अधिकारियों को शिकायती पत्र देकर जांच कराने की मांग की है। वहीं के निवासी संदीप कुमार वर्मा ने मीडिया कर्मी सुनील गुप्ता को सुनील कुमार गुप्ता से बात करते वक्त बताया कि ग्राम पंचायत सचिव नीलम वर्मा तथा प्रधान ने फर्जी कार्य योजना दिखाकर सरकार का धन दुरुपयोग किया है। इसके बारे में कई उच्च अधिकारियों को शिकायती पत्र भी दिया गया है, लेकिन अभी तक इसकी प्रमुखता से जांच नहीं की गई है। अगर प्रमुखता से उच्च अधिकारियों द्वारा जांच की जाए तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा तथा सरकार का धन का दुरुपयोग से निजात मिलेगी। अब देखना होगा कि योगी राज में खबर प्रकाशित होने के बाद ब्लॉक कैसरगंज के जिम्मेदार अधिकारी इसकी सुध लेते हैं या ठंडे बस्ते में ये खबर भी डाल दी जाएगी।
नमस्कार, देखिए इसमें जनपद बहराइच तहसील कैसरगंज के अंतर्गत ग्राम पंचायत सलहुआ मैं मौजूद हूँ। यहाँ पे कुछ जनता की समस्या है, जरा मैं जानकारी लेना, लेना चाहता हूँ क्या समस्या है। भाई साहब अपना नाम और परिचय बताएं।
भाई मेरा नाम संदीप कुमार वर्मा।
क्या समस्या आपकी?
सर हमारे जो ग्राम पंचायत में प्रधान श्रवण कुमार वर्मा ने जो कार्य किया है सड़क का मतलब चकरोट पटाइन है वो मतलब एक चकरोट के दो बार कार्य योजना में डाल करके और दो बार पैसा भुगतान करा लिया गया।
ये कहाँ से कहाँ तक दिखाया है वो?
एक बार इन्होंने दिखाया है शकील के खेत से नहर तक चकबंद का कार्य और दूसरा दिखाया है राजित के दुकान से नहर तक चकबंद का कार्य।
ये सेक्रेटरी कौन है?
सेक्रेटरी नीलम वर्मा है
जिला मतलब कौन सा ब्लॉक है?
कैसरगंज बहराइच।
जिला कौन सा है? आप क्या चाहते हैं?
हमें चाहते हैं कि जो मतलब एक सड़क का दो बार पैसा इन्होंने निकाला है उसकी मतलब जो है रिकवरी होनी चाहिए।
ये फर्जी है, यानी कि सारे अधिकारी जो है, ये जो सेक्रेटरी है, ये सब फर्जी काम यहाँ पर करते कर
हाँ ये फर्जी है सर। हाँ फर्जी काम करते हैं सर। मुख्य विकास अधिकारी माननीय मुख्यमंत्री जी माननीय जिलाधिकारी माननीय खंड विकास अधिकारी मैंने सब लोगों को प्रपत्र दिया एप्लीकेशन लेकिन अभी तक इसकी कोई सुनवाई नहीं हुई है।
अभी तक कोई सुना नहीं हुई।
अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुई सर।
आप क्या चाहते हैं?
हम चाहते हैं कि मतलब जो है इसकी जांच करके जो है मतलब रिकवरी होनी चाहिए सरकार का धन दुरुपयोग ना हो सके।
धन्यवाद। भाई साहब ने नाम परिचय बताया।
कल्लू वर्मा।
क्या समस्या है?
बस यही जो बताएँ यही समस्या है।
अब कौन सा ग्राम पंचायत है?
कैसरगंज सलहुआ
ग्राम पंचायत कौन सा है और विकास खंड
विकासखंड कैसरगंज हाँ।
कैसरगंज। ये क्या दिक्कत है?
भाई यही जो इधर से सड़क पटाए हैं इधर से और उधर से फिर देखा दोबारा इसी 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 को पटाए करके पैसा निकाल लिया है।
सेक्रेटरी कौन है जानते हो?
नीलम वर्मा।
नीलम वर्मा सेक्रेटरी है।
हाँ।
उन्होंने जो फर्जी दिखाकर पैसा निकाल लिया है
हाँ फर्जी फर्जी दिखा कर पैसा निकाल लिया है।
और काम भी नहीं हुआ है।
काम भी नहीं हुआ है।
वैसे आप, आप कुछ बताएंगे आप क्या समस्या है आपकी?
जी हाँ तुम
क्या?
हम अब हम लबड़ा गए थे इनसे
हाँ बताइए क्या समस्या कुछ बताइए ना क्या दिक्कत है यहाँ पे?
हम कहाँ जाए? पता ना? हम
यहाँ के ग्राम पंचायत कौन सा है ग्राम पंचायत?
दो बाजी पट्टी है।
दो बजे के मतलब ये सड़क पटी है और पैसा निकाल गया है।
पैसा निकाल के बाजी।
पैसा निकाल गया दो बाजी के।
आपका नाम क्या है?
रमेश।
रमेश। देखिए रमेश ने बताया है कि यहाँ पे जो है ब्लॉक कैसरगंज के अधिकारी का क्या नाम है उसका? नीलम वर्मा ने दो बार सड़क पटवा कर फर्जी पैसा निकाल करके सड़क पटी एक ही बार लेकिन दो बार पैसा निकाल लिया गया है।
नहीं सड़क एक बार बटी।
KPPN NEWS से सुनील कुमार गुप्ता कैसरगंज बहराइच।